दर यूक्रेन ने एक वीडियो भी जारी किया है और दावा किया है कि उसने रूस के एक जंगी टैंक पर मिसाइल हमला कर खलबली मचा दी है जिसके बाद रूसी सेने के जान बचा कर भागते हुए नजर आया क्योंकि वो जिस टैंक में थे उसे यूक्रेन की सेना ने निशाने पर ले लिया इसके बाद जैसे ही लॉंचर से मिसाइल छूटी वो हावा की रफ्तार से जाकर सीधे टार्गेट पर लगी जिससे वहाँ जोड़दार धमाका हुआ ड्रोन से बनाए एक दूसरे वीडियो में इसके आगे का मंजर दिखाया गया जुसमें ध्वस्त हुए रूसी टैंक के उपर धुएं का गुबार नजर आया साथ ही उसमें मौजूद सेनिक जान बचाकर वहाँ से भागते हुए दिखाई दिये और यूकरेन में हर पल परमाणू बम के हमले का खत्रा मंडरा आए जलेंस्की ने यूकरेन के लोगों से अपील कर दी है कि वो एंटी रेडियेशन दवाएं अपने पास रखें अभी और देखेगा अब पुतिन की मिसाइलें सिर्फ बारूद वाली नहीं होंगी अब पुतिन जलेंस्की को परमाणू बम से जलाएंगे एक एटमी धमाका होगा और राख हो चुके क्यू पर पुतिन खब्जा कर लेंगे सवाल ये मत पूछिए कि राख पर खब्जा कर पुतिन उसका क्या करेंगे यूकरेन की जनता की जान बचाने की जलेंस्की की चिनता किसी काम नहीं आ रही पूरी दुनिया के शान्ती दूतों के तोते उड़ गए है बुतिन इनकी एक नहीं सुन रहे और हर भागते घंटे के बाद ये तस्वीर और साफ होती जा रही है कि बुतिन यूकरेन पर परमानो बम गिराएंगे रूस के मगाबले मुठी भर फौज लेकर लड़ते जलेंस्की की बातों को नजर अंदास करना उस बिल्ली की माफिक होगा जो मुश्किल के वक्त आँख मुंद लेती है कि मुश्किल टल जाएगी लिहाजा आज यूकरेन के राश्ट्रपती वलादिमीर जलेंस्की को बहुत गोर से सुनना चाहिए हमें उस पल का इंतजार नहीं करना चाहिए जब रूस परमानो हत्यारों का इस्तेमाल करने का फैसला करे इसके लिए हमें पहले से तैयारी करनी चाहिए वो किसी भी हत्यार का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको लेकर पूरी तरह से आश्वस्त हूँ एंटी रेडियेशन, मेडिसिन और हवाई हमले से बचने शेल्टर्स की ज़रूरत होगी जलेंस्की ब्रिटेन और अमेरिका दोनों को बार बार ये बताते रहे हैं पुतिन किस हद तक जा सकते हैं बावजूद इसके ब्रिटेन, अमेरिका या ये उरोपिये देश उनके साथ खुल कर खड़े नहीं हो रहे हैं ऐसे में पुतिन की एटम बम चलाने की इक्षा और प्रभल होती जा रही है हम आपको बताते हैं कि वो कौन सी बाते हैं, वो कौन से कदम हैं जिसकी वज़र से ऐसा लगता है कि पुतिन यूक्रेन पर परमाडू बम का हमला कर सकते हैं भले ही ये हमले छोटे परमाडू हत्यारों से हो लेकिन इससे निकली तबाही यूक्रेन को और ज्यादा बर्बाद कर देगी मादरे वतन को महफूज रखने की ये चिंता उस जलन्सकी की है जिसकी अपील को दुनिया ने अब तक ठुकराया ही है इस तथ्य से वाक्तिफ होते हुए भी कि जब परमाणू बम गिरेगा तो रेडियेशन के जद में दूसरों के मकान भी आएंगे यूक्रेन मिटेगा तो इससे फिनलैंड और ताइवान भी अच्छूता नहीं रहेगा जलन्सकी इसके पहले भी चिता चुके हैं और दो दिन पहले आटेम अटाक की यही चिंता अमारिका को भी सता रही थी तो क्या अब पुतिन ने परमाणू अटाक का काउंटडाउन शुरू कर दिया है यूक्रेन के आठ शेहर इस वक्त रूसी सेना के गोलों से दहल रहे है शेहर दर शेहर पुतिन की सेना बरबाद कर रही है दूसरे विश्वयुत के बाद दुनिया ने इतना भयावा द्रिश्च नहीं देखा होगा हर तरफ को राम मचा है यूक्रेन की जनता की जान के लाले पड़े हैं सैनिकों के गिरे शाओ, मिसाइल अटाइक में तबाह हुई टैंक और पूरे शहर के आस्मान पर उड़ता कालत पूतिन की आँखों में सेलिंस्की को कांपते हुए देखने की चाहत ऐसे बैठी है कि उसके सामने पूरा यूक्रेन बियावान में तबदील हो रहा है क्यूँ में युद्ध के साइरन खामोश ही नहीं हो रहे क्यूँ के पुर्वे हिस्से दारनिट्सकी में एक के बाद एक गई धमाके हुए है मारियो पुल पर रूस की सेनाओं ने खब्जा कर लिया है यूक्रेन के अलेक्जेंद्रिया शेहर के सैन हवाई ठिकाने पर मैसाइल हमले किये गए बुलाबारी में सेवेर दोनेट्स और लिसी चांस शेहर को जाने वाली गैस पाइपलाइन शती रस्त हो गई है लिसी कांस की तेल रिफाइनरी पर मैसाइल हमला हुआ है यूक्रेन के फुर्वी शेत्र लुहांस और खार्क्यू में भी यूक्रेन के दक्षन में माइकुलाइव और खेरसान में भी इड दर इड तूटता यूक्रेन अब दिवार दर दिवार ढह रहा है Зеленські कहते हैं, कि मदद तो यूरोप और अमेरीका दोनों से मिल रही है लेकिन रूस से लडने के लिए जैसी मिलनी चाहिए, वैसी नहीं मिल रही है Ми розуміємо, що режим припинення вогню хоча б на території Півдня, хоча б на території Маріуполя для того, щоб зробити ті чи інші гуманітарні кроки, як я сказав, забрати хоча б поранених, мертвих Це був би першим кроком, це вже залежить від бажання Російської Федерації Я їм все одно, це пасхальні свята, не пасхальні свята, ми точно знаємо і бачимо їх реакцію Я знаю, що вони пропонували нашим людям здатися, здаватися, йти в полон Британь, Америка, або Європія, Десь, Україна, які мадад то каже Лекін ек хад так, ек дайре ме, кіюкі кхуль каркада хоне ме є хатра хе, кі вишу юдичен сакта хе और यе Америка नहीं चाहता, Британь नहीं चाहता, क्योंकि ये उनकी मجبوری नहीं है, बलकि उनकी जरूरत है पुतिन के बारे में सब जानते हैं, कि वो आँख ही नहीं, सूर्मा भी चुरा लेते हैं तो क्या जेलेंसकी की इस बात पर अब यकीन करना ही होगा, कि पुतिन परमानो भम से हमला कर सकते हैं परमानो भम वाली ताकत के प्रदेर्शन के पीछे एक नहीं, कई फैक्टर्स एक साथ काम करते हैं पुतिन जैसे लीडर ही इस तरह के फैसले भी करते हैं क्योंकि ना तो युद्ध हर दिन लड़ा जाता है, ना आखरी वक्त तक युद्ध भूमे में इंतजार किया जाता है ये बिलकुल वाल टैक्टिस है, कि हर मुर्चे पर विरोधी को मात दी जाए पुतिन की फिलासोफी रही है, कि पहले लाद, फिर बाद, और फिर मुलाकाद लेकिन ये उल्टा खानून है, और इसे दुनिया सीधे तोर पर कभी नहीं मानेगी शायद यही वज़े है, कि यूक्रेन के हथियार भले ही रूसी सेना के सामने नाकाम हो रहे हो लेकिन यूक्रेन की जिना का जजबा और होसला अब भी बाक्ती है, और इसे तोड़ने के लिए वो दिन एटम भम का इस्तेमाल करने से भी वुरेज नहीं करेंगे वही दिल्ली हिंसा की आग की आँच अब तक महसूस की जा रही है, फिलाल तो हालात काभू में है लेकिन सवाल की लंबी फैरिस्थ है, हिंसा मामले में अब तक 21 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है जबकि दो नावालिकों को